मिधान मा जुनकिशिगा परिकल्पना हरुगरिये काचन नेपाल मा शमाजबाद इस्थापना को योटा परिकल्पना नेपाल मा न्याय को शमानता को विकास को रशंब्रधी को जुन्य लाग शोच अगाडी सारी ये को छा पिचारव अगाडी सारी ये को छा परिकल्पना प्रश्माज मा भैका जम्मे भेदवाव हरु लाई, अन्य अत्याचार हरु लाई, थीर्चों बिचों हरु लाई, पछोंटे पन लाई, गरिवी लाई, इस अभई लाई अंतेगरने संकर्प, आज अब दीन मा हमिले गर्णो पर ले आमसेटाथ, शम्रिधान को पारा लाई प्रणो बारे शम्रिधान ले अन्य छूटे का कुरा संभट्वा केच रहे नहीं, तरफ चुनोती हम लोग केचा बने, शम्रिधान मा लेखिये को प्राबधान लाई, विहावार मा लागू गरने कसरी, नेपाली विशेष्टा को समाज बात, लाई विहावार मा लागू करने कसरी, नेपाली विशेष्टा को समाज बात को बारे मा विशेपस्तू को अभाब देही देए, गर्णू पने काम को पने अभाब देही देए, तर योजना बत धंगले अगाडी बढ़ने कुरा मा, विहावार मा लागू गरने कुरा मा, तर तो मोलिक हक्रा धिकार परदान जरने कुरा मा, देहरे ही समसिया रूदेर देही दिन थी, क्यों समसिया को पहिलो कारन, हाम रो देश मा अईले पने, दलाल लोकासाई, पुझी बादले, जसनी नेपाल को राजनिती ला अर्धन तंत्राई, तुरे आपनो कम जामा लिये को चाँ, केश बड़ा प पर लाएं अंत गर्ने कुरा गर देहां। अर्थतंत्रमा जेश को राश्टी जी बीकास को बातावन जवस्तु भास्तुल मामी तेयार गर्देहां। रामा लिज चमाह नहीं वहराखं और रूपनी और आ पढ़ें पोचिकर्णी सीपोनाव सक्वाख मतcessors कर्छूरिए अहल शन्सकार संञ्कृति हो कुछ पादनसां 그 जोड़ने काम में प्रयद घरदेयन हो रत्यस्कोरिंधी अनुकूल बात आंक सिजना घरदेयनों पुजी को माध्यमबात अबए उस todavía को माध्यमबात आवतर इंग आवतर 들तेय में वन्यूमार्गर्णे माध्यम बड़ा हुष जबसमी कुरहरों गरदेनाओ तर्वसमाने प्यावार माँ अम्ये लेखे का कुरह लाओ गर्वार सब्सक्तए है हमीले हम्यों देश को स्रम सकती लाई यूबा सकती लाई देश में राखना सकी रहे काच्छा है पढ़ाओ देए काम गर देए पढ़ देए काम गर देए पढ़ देए रोजगारी गर देए तर निसकी रेको छै प्रस्ट योजना चाहिएँ चाएँचा योजना जाएँचा अगाडी बढ़नों परने आप सिकता पर्द चा हमी शरकार लाई समिधान मा उल्ले गरिये का कुराहरू आप ले जुनी साब ले परती बताप एक्त गरिये को चा की कुराहरू भ्याबार मा लागू गर देखाऊंगा लागे हमी अगी बढ़ना आवान चाहां जो अगाडी बढ़नों शमाजबादी मोर्चा ले पनी रामरों पार्टी ले पनी रामरों काम को न्यूती सरकार लाई पुरी साथ दिलेजें